ऐसे ही एक बगर भाईयों की भेन होती हैं जिसकी साधी कर दी जाती है आप बेटी के दो ही ठीकाने होते हैं या तो उसकी सुसराल होती है या उसका पिहर होता है लेकिन जिस बहन को भाई ना हो तो उसका एक ही ठीकाना होता है उसकी सुसराल और उसमें उसको यातनाए दी जाती है ऐसी ही उसकी सासूचे प्रेशान करती है तो दुखी होकर के रोकर के वो बहन क्या कहती हैं सुनिये हेरी मेरा मत ना करो मखोले बोले इसे बोलो मैत ना हेरी मेरा मत ना करो मखोले बोले इसे बोलो मैत ना बिन भाईयां की भाण एक लिए बिन भाईयां की भाण एक लिए तुरती थारे जर्णा मेठे के लिए हेरी मत पी जांगी में से गोण बोले इसे बोलो मैत ना हेरी मेरा मत ना करो मखोले बोले इसे बोलो मैत ना हेरी मेरा मत ना करो मखोले बोले इसे बोलो मैत ना तंसिकार दे बढ़ता हनाता सासु होस धर्म की माता हेरी थारे जर्णा मेरा मत ना करो मखोले इसे बोलो मैत ना तेरी मेरा मत ना करो मखोले बोले इसे बोलो मैत ना सजरो कमाल हो जाता है उसकी सासु से मारने लग जाती है रोती है कहती है कि और मारो मेरे तो भाई भी नहीं है ना जिसको मैं जाकर के अपनी दुखवरी दास्तान सुनाओं कैसे क्या कहती है पर जी पहूं का होग मैं खाणा और महार लेके आवे से उलाणा कोर मार लेके आवे से उलाणा हेरी मन मती ठोकरा मैं रोड बोल इस बोल मैं ते ना हेरी मेरा मत ना करो मकोले बोल इस बोलो मैं ते ना हेरी मेरा मत ना करो मकोले बोल इस बोलो मैं ते ना करी चने लाल करी खाल या गति का मत करी ओ या पिमान भगति का मैं रही हुकम पैडोल इस बोल मैं ते ना हेरी मेरा मत ना करो मकोले बोल इस बोलो मैं ते ना हेरी मेरा मत देना करो मकोले बोले इचे बोलो मै देना